अगर शिक्षा का बेड़ा गर्क हुआ है, अगर नौकरियों का बेड़ा गर्क हुआ है, हर दस कदम पे एक पाखंडी, हर दस कदम पे एक जेब कतरा इस देश के अंदर बैठा रखा है। संविधान की बात करो, स्कूल की बात करो, कॉलेज की बात करो, ये बेशरम जय श्री राम जय श्री राम। अंधविश्वासी पाखंडी जो लोग हैं वो अपना घर बार छोड़ के ना पागल तरह, पागल भेड़ियों की तरह निकम्मे लोग वहां जाएंगे। लाखों करोड़ों ऐसे बाबा हैं जो आए दिन बहन बेटियों के साथ शोषण करते हैं।
नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। राम मंदिर आजकल जो इतना चर्चा में चल रहा है, 22 जनवरी को उसका उद्घाटन होने वाला है और MODI जी का ये कहना है कि उस दिन दिवाली मनाई जाएगी। और साथ ही साथ जो रामभद्राचार्य हैं उन्होंने जो दलितों पे अभद्र टिप्पणी दी है उसी को लेके हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं रामफल जी।
लोग पत्थरों से मारे, उससे पहले है कि इनको जेल के अंदर डाल दिया जाए। ये आक्रोश बढ़ता रहेगा। एक तरफ bjp नरेंद्र MODI इस भारत देश की सरकार कह रही है हम राम मंदिर पे गली गली जाकर के उनको राम मंदिर भेजने का संदेशा दे रहे हैं, और दूसरी तरफ इनकी भाषा देखी नहीं है PARLIAMENT के अंदर क्या कहा। ऐसे ऐसे शब्दों से इनके एमपी जब बोलते हो तो इनके बाबाओं की तो रासलीला अलग ही है। तो ये तो इस देश के लोगों को समझना चाहिए और इस देश के अंदर किसी को भी ना राम मंदिर जाने की जरूरत है, ना किसी और मंदिरों में जाने की जरूरत है। और जब ये संघी आए आपके घर द्वार पे, संविधान की कॉपी रखें, रामास्वामी पेरियार की 20-22 लाइनें तैयार रखें और उनको बोले हम राम मंदिर जाने के लिए तैयार हैं, एक बार आप 5 बार रामास्वामी पेरियार की ये बातें सुन के हमने बताएं, तब हम आपको पता चलेगा कि आपके राम में, आपके कार्यकलापों में इनमें कितनी ताकत है।
लेकिन MODI लेकिन जो ये जो रामभद्राचार्य हैं ये बुजुर्ग हैं, वो धर्म की बात करते हैं, संत की श्रेणी में आते हैं, क्यों उनकी भाषा किस तरह देखते हैं आप?
ये ना संत है और रहे बुजुर्ग की बात, ये बहुत बदमाश लोग हैं। इस देश के भोले भाले लोगों का खून चूसने वाले लोग हैं ये। आप अगर कहीं गलतफहमी का ये शिकार हो रहे हो कि ये बाबा हैं, महंत हैं, कुछ नहीं। इस देश के अंदर अगर शिक्षा का बेड़ा गर्क हुआ है, अगर नौकरियों का बेड़ा गर्क हुआ है, इस देश के अंदर अंधविश्वास और पाखंडवाद अगर हुआ है, तो ऐसे बाबाओं ने ही जो कहा कि अंधा है, बहुत बड़ा महंत है, हमेशा सत्य बोलता है, अरे ऐसा सत्य बोलने वाले का ये देख लो अब क्या हो रहा है। ये इस देश के अंदर लाखों करोड़ों ऐसे बाबा हैं जो आए दिन बहन बेटियों के साथ शोषण करते हैं और इस देश के अंदर उन्हीं का, उनके परिवारों का, उनके बच्चों का धन को अपनी तिजोरियों में भरते हैं।
कथा बांचते हैं, लोगों को ज्ञान देते हैं धार्मिक।
ऐसे ज्ञान की भारत देश में किसी को ज़रूरत नहीं है। ज्ञान देने वालों का ये नाम ही नहीं जानते। इस देश के अंदर साहू जी महाराज, रामास्वामी पेरियार, बिरसा मुंडा, ज्योतिबा फूले, रामास्वामी पेरियार, मतलब तमाम ऐसे लोग हैं।
फूले।
अगर आप उनको पढ़ो, उनको जानो, तो वो है संस्कार की बातें। उन्होंने इस देश के अंदर सफ़ाई से लेके, शिक्षा से लेके और अपने आप किस तरीके से अपना जीवन यापन करना चाहिए, वो सारी चीजें हैं। ये तो इस देश के अंदर हर दस कदम के ऊपर मंदिर, हर दस कदम पे एक पाखंडी, हर दस कदम पे एक जेब कतरा इस देश के अंदर बैठा रखा है। तो ये बात तो समझना पड़ेगा।
लेकिन कथा में
दलितों को, पिछड़ों को, जितने भी आप इनके मंदिरों की तरफ़ जाओगे उतनी PARLIAMENT से दूर हो जाओगे, उतने दिल्ली यूनिवर्सिटियों से दूर हो जाओगे, उतने सरकारी स्कूल देश के अंदर बंद हो जाएँगे। आप राम मंदिर की तरफ़ जाओ और उधर आपका जो है स्कूल बंद, प्राइवेट स्कूल खुले।
लेकिन ठीक है, लेकिन कथा में ये जातिवादी बात करता है, जहर कहाँ से भरा गया इनके अंदर जातियों को लेकर? बुज़ुर्ग हैं, कुछ दिनों बाद में स्वर्गवासी हो जाएँगे ये, इनको ऐसा काम करना चाहिए क्या?
वो तो जिंदे जी ही स्वर्गवासी है। अगर आप लोगों का कोई चश्मा अलग चढ़ा हुआ तो अलग बात है, उसकी बातों से ज़ाहिर नहीं होता वो किस तरीके की गंदगी फैला रहा है देश के अंदर है।
हाँ।
ये तो जिंदे जी मुर्दा है और ऐसे मुर्दों के लिए जेल ही है। जेल में इसको जल्दी से जल्दी डालेंगे, बहुत लोग लगे हुए हैं और जितना जल्दी हो सके। हमने फिर कहा ओबीसी के लोगों और खास करके दलितों को भी बता दूँ, जितने दलित पढ़े लिखे अपने आप में एक्टिविस्ट बता रहे हैं, मोस्टली आरएसएस ज्वाइन कर रखी है उन्होंने। बहुत बड़े बड़े जो अपने आप को कहते थे जय भीम, आज उनको जाकर के देख लो कहाँ बैठे हैं। बोला जी पंद्रह लाख रुपए भेजे हैं विधायक साहब ने। भैया हमारी पंद्रह लाख की रिक्वायरमेंट नहीं थी, हमारी तो थी पाँच सौ गज जगह की। मतलब जगह ना दे करके विधायक साहब भी इतने चतुर चालाक हैं कि इनके दस पांच लाख रुपए दे दो ताकि ये हमारे से छटके ना। तो ये बात जो अपने आप को दलितों के अच्छे सामाजिक चिंतक हैं, वो अपने इर्द गिर्द देख ले कि कितने दलित छोड़ छोड़ के ना आरएसएस ज्वाइन कर रखी है, कितने दलितों के बच्चे जो है ना जय श्री राम करते फिर रहे हैं, ओबीसी के लोग कर रहे हैं, हम स्वीकार कर रहे हैं, लेकिन हम उनको भी कह रहे हैं बिट्टू बजरंगी ना बनो, मोनू मानेसर ना बने, अब आज देख लो बिट्टू बजरंगी का भाई का क्या हाल हुआ। वो कह रहे जी किसी ने सोल्यूशन दे दिया, किसी ने पेट्रोल डाल दिया, मार दिया। अरे सोल्यूशन पिया करता नशेड़ी था वो, जल के मर गया और आज मुख्यमंत्री तक उसके घर जा रहे हैं।
घर जा रहे हैं।
तो इस देश के अंदर सोच लो, तुम्हारे को मरवाने का, तुम्हारे को लूटने का ये हथकंडा बीजेपी आरएसएस में है और ऐसे बाबा आपको लगातार इस देश के अंदर लूटने का काम करेंगे।
रामफल जी, बड़ा सवाल यह है कि 6743 जातियां हैं जो रिकॉर्ड में हैं, सिर्फ चमारों को निशाना क्यों बना रहे हैं ऐसे बाबा ये?
ये चमारों को निशाना नहीं बना रहे, ये वंचितों को, शोषितों को, पीड़ितों को। जो अज्ञानी आदमी है, जिसको ज्ञान नहीं है, इनकी दूरदृष्टि बहुत तेज है। ये इनको इसका बात का पता होता है कि मैं अज्ञानी नहीं हूं, मैंने अपने भीतर का जो अज्ञान था उसको मार दिया, कूट दिया, दफन कर दिया है। अब ये वो ऐसे लोगों को ढूंढते हैं जो अज्ञानी, जो ज्ञानी नहीं है। अब इस तरह के लोगों को समझना चाहिए कि इनके कार्यकलापों से, इनके भंडारों से, इनके जागरणों से, इनके माता के जो भी, अ, होते हैं, इनके जगराते, उनसे दूर होना चाहिए। जब भी जाकर के इस देश के अंदर राम मंदिर मत जाना। जिसका जिसका बच्चा राम मंदिर जाएगा वो ना प्लस टू पास कर पाएगा और किसी बनिए के, किसी पंडित का घर पर जाके वो दिहाड़ी मजदूरी करेगा। और नोट कर लियो, दबा के इस देश के अंदर कोई धर्म ना बच रहा।
धर्म बचा रहे हैं वो। हाँ।
जिसकी आस्था है ना वो अपने घर के अंदर दिया बाती भी लगाता है, और जिसकी आस्था वो नमाज भी पढ़ता है, वो गुरु ग्रंथ साहब के गुरुद्वारे भी जाता है।
बाईस तारीख को दीपावली मनेगी पूरे देश और दुनिया में, सौ देशों में मनाया जाएगा राम उत्सव।
कहीं अंधविश्वासी पाखंडी जो लोग हैं वो अपना घर बार छोड़ के ना पागल तरह, पागल भेड़ियों की तरह निकम्मे लोग जो अपना घर बार अपनी बहन बेटी को छोड़ करके वहां जाएंगे, वो कोई संस्कारी नहीं है।
हाँ।
वो सब के सब आतंकवादी टाइप के लोग हैं।
आप रामलला के विरोधी हो।
हम कोई विरोधी नहीं है।
हाँ।
क्या लेना देना हमने राम से, हमने कोई लेना देना नहीं। इस देश के अंदर, इस देश के अंदर संविधान की बात क्यों नहीं करते आप?
कण कण में राम है, कण कण
इस देश के अंदर सब कुछ मिला तो संविधान से है ना।
कण कण में राम है। हाँ।
इस देश के अंदर गंदगी फैलाने वाले लोग बहुत हैं। संविधान की बात करो, स्कूल की बात करो, कॉलेज की बात करो, ये बेशरम जय श्री राम जय श्री राम क्या ये
अरे संविधान तो अब आया है, राम पहले से हैं।
कहीं ना पहले से ये सब के सब जेब कतरे हैं और इन जेब कतरों से जितना सावधान रहोगे उतना बढ़िया है।
जिस तरीके से ये बता रहे हैं, जहाँ राम मंदिर की चर्चा हो रही है, कह रहे हैं कि जय श्री राम जय श्री राम तो करा जा रहा है, लेकिन संविधान की बात होनी चाहिए। और उसी तरफ दूसरी तरफ एक और चीज़ नज़र आ रही है कि राम भद्राचार्य ने जिस तरीके से अभद्र टिप्पणी दी है दलितों के लिए, वो भी, वो चीज़ भी गलत है। इस पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।